Frequently asked questions on erectile dysfunction. जो सबसे ज़्यादा सवाल मुझसे पूछे जाते हैं, आज उन सब सवालों के मैं आपको जवाब दे रहा हूं। तो most effective treatment for erectile dysfunction, सबसे अच्छा इलाज क्या है erectile dysfunction का, ये एक मरीज़ हमेशा पूछते हैं। और मोस्ट इफेक्टिव इलाज है आपकी प्रॉब्लम पे डिपेंडेंट। अगर आपकी कोई अंडरलाइंग कंडीशन है जैसे कि diabetes, blood pressure, atherosclerosis, heart disease, सबसे पहले उन्हें ट्रीट करना है। लाइफस्टाइल चेंजेस रख सकते हैं, आपको मेडिकेशन मिल सकती है, आपको सर्जरी मिल सकती है। इनफैक्ट 2018 की गाइडलाइंस जो हैं अमेरिकन एसोसिएशन की, उसके हिसाब से medication, lifestyle, assisted devices, surgery, ये सब ट्रीटमेंट है, पर डिपेंड करता है आपकी प्रॉब्लम पर। पर आज के दिन में आप ठीक हो सकते हैं। Can erectile dysfunction be cured? क्या erectile dysfunction को क्योर कर सकते हैं? आपकी अगर लाइफस्टाइल प्रॉब्लम है, उसको ठीक करने से एक रिवर्सल हो सकता है। कुछ लोगों में सर्जरी बड़ी इफ़ेक्टिव होती है, लेकिन दवाइयाँ आपको आराम दे सकती हैं, बेहतर कर सकती हैं, पहले से बहुत अच्छा फील कर सकते हैं नॉर्मल, लेकिन क्योर होना इसके अंदर बहुत बार मुश्किल होता है। मैं क्या कर सकती हूँ अपने हस्बैंड की erectile dysfunction को ठीक करने के लिए? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल जो पेशेंट्स की वाइफ पूछती हैं, अगर पूछ सकती हैं तो। तो इस पर एक बहुत सुंदर पेपर आया है जिसके अंदर चार चीज़ कही हैं। पहली चीज़ कही है कि erectile dysfunction एक चीज़ है जिसमें दोनों पार्टनर्स का रोल है। अगर साथ में पार्टनर लगते हैं तो erectile dysfunction के ठीक होने के चांसेस बढ़ते हैं। नंबर दो, the relationship between the man and the woman should be assessed, और दोनों का रिलेशनशिप अगर बढ़िया होगा तो इलाज बेहतर होगा। नंबर तीन, एक्टिव इन्वॉल्वमेंट पार्टनर का किस किस चीज़ में चाहिए? डायग्नोसिस में, एजुकेशन में, काउंसलिंग में, चॉइस ऑफ थेरेपी में, और सेक्सुअल पार्टनर अगर एंगेज होती है तो high quality sex and social life मिल सकती है। तो आप एज अ पार्टनर कंट्रीब्यूट कीजिए, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट रोल तो आपका है ट्रीटमेंट के साथ में। कभी नेगेटिव मत बोलिए, पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट देंगे तो बिल्कुल erectile dysfunction में फ़ायदा मिलेगा। What all are the treatments for erectile dysfunction? Erectile dysfunction के लिए क्या-क्या इलाज है? तो देखिए, इलाज लाइफस्टाइल है नंबर वन। नंबर दो, इलाज है मेडिसिन से वायग्रा की पूरी की पूरी रेंज आई हुई है। नंबर तीन इलाज है सप्लीमेंट से, जो आपकी एंटीऑक्सीडेशन कम करके आपको यूथफुल करेगी। नंबर चार कुछ इलाज आए हैं इंजेक्शन से, जो आपके पेनिस में लगा के इनको erection मिल सकती है और रिजुविनेशन हो सकती है। पांचवा इलाज है शॉक वेव थेरेपी, जो इस मार्केट में आया है। छठा इलाज है सर्जरी और सातवां इलाज है साइकोथेरेपी, जिसमें हस्बैंड वाइफ दोनों को साथ लेके काउंसलिंग करके एक बेहतर सेक्स लाइफ आप पा सकते हैं। मेरे को erectile dysfunction है, मैं और किस चीज़ का ख्याल रखूं? I have erectile dysfunction, what else do I need to see? अगर आपको erectile dysfunction है तो ये बीमारी सिर्फ आपके पेनिस की नहीं है, ये बीमारी आपके सेक्सुअल ऑर्गन्स की नहीं है, ये पूरे बॉडी की है। मेंस हेल्थ का सबसे बड़ा बैरोमीटर आज के दिन में erectile dysfunction है। और अगर आपको erectile dysfunction है तो अगले चार सालों में चार गुना चांस है आपको हार्ट अटैक पड़ने का, क्योंकि आपके पेनिस के अंदर की धमनी और दिल के अंदर की धमनी सेम होती है, पेनिस की आधे साइज की होती है हार्ट के मुकाबले। तो समझ लीजिए, अगर आपको ये प्रॉब्लम है तो अपना कंप्लीट इन्वेस्टिगेशन ज़रूर कराइए। मैंने पांच ऐसे क्वेश्चन जो आम तौर पे हमेशा पूछे जाते हैं आपको बताए। लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कर दीजिए। मैं डॉक्टर Sunil JindalJindal हूँ, रिप्रोडक्टिव मेडिसिन स्पेशलिस्ट। बड़ा आनंद प्राप्त होता है जब आप ठीक होते हैं, इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाई है। आप, आपके मित्र, यंग बॉयज़, यंग लड़के, स्कूल के स्टूडेंट्स जिनको एजुकेशन गलत मिलती है, उन लोगों को अगर एजुकेशन मिलेगी इसके माध्यम से तो आई थिंक ये वीडियो सार्थक होगी एंड मेरा काम करना इस वीडियो के लिए ठीक रहेगा। प्लीज़ शेयर कर दीजिए। Love to make this video for you. Thank you.